जैश्री राम दोस्तों आज का अभी जीत मुहरत सुबह 11 बचकर 56 मिनट से दुपहर 12 बचकर 48 मिनट तक रहेगी दिशा शूल पस्चिम दिशा यदि आप किसी कारण वश इस दिशा में यात्रा कर रहे हैं तो दलिया घी या पान खाकर घर से बहाल जाएं लबकारी होगा मित्रों वीडियो को अंति तक अवश देखे और अपने बारे में यदि आप जानना चाते हैं तो अपना जन डिटेल और अपने कोशन के साथ कमेंट बॉक्स में अवश लिखें तो चलिए मित्रों आज का राशी फल जान लेते हैं मेश राशी ऐसी गति वीडियों से जुड़े रहें जो आपको सुकून दे घरेलू सुख सुविदा की चीजों पर जरूत से ज़ादा खर्चा ना करें आपका मूडी रवया आपके भाई का मिज़ास खराब कर सकता है इसने एके बंधन को बनाय रखने के लिए आपको परिस पर सम्मान और विश्वास पैदा करनी की जरूत है प्यार और महबत की मामले में अपनी जुबान पर काबू रखें नहीं तो परिशानी में पढ़ सकते हैं अपने काम और शब्दों पर गौर करें क्योंकि आदिका पिंग अपनी माता या माता समानिस्त्री के साथ करके आप उन्हें खास होने का हैसास करवा सकते हैं विशव राशी आज आपका मन प्रसन रहेगा आप घर और ओफिस के दुनिया से बाहर निकल कर प्रकरती का आनंद लेंगे पुरानी बहुम्मूल चीजों के मोल भाव प पर आप गर्व महसूस करेंगे शुब अंक्छे शुब रंग पारदर्शी और गुलाबी उपाए हरे रंग के वस्त्र अधिक पहने इससे स्वास्त अच्छा रहेगा मिथुन राशी मान सिक शान्ति के लिए तनाव के कार्णों का समधान करें दिरगावदी निवेश से बची और अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर कुछ खुशी के पल बिताएं घर को सजाने सवारने के लिए अपने खाली समय का उपियोग करें इसके लिए आप परिवार से सरहना पाएंगे किसी से तभी दोस्ति करें जब उसके बारे में पूरी जानकारी लें और उसे भ गरके समान को विवस्ति धंग से लगाने से जीवन में अनुशाशन के शुरुवात कर सकते हैं। शुबंक चार, शुबरंग भूरा और सलैटी। उपाए, घर में फटे पुराने पुस्तके या धार्मिक ग्रंतों को ना रखने से फैमिली लाइफ अच्छी चलेगी। करकराशी, आज कर दिन ठीक ठाक रहने वाला है, आज अपनी सोच को सकारात्मक रखें, नकरात्मक चीजों को अपने उपर हावी ना होने दें। आज आप जौब स्विच करने का मन बना सकते हैं, लेकिन आपको अच्छे ऑप्शन देखकर ही कदम आगे बढ़ाने चाहिए। सिंग राशी, आज आपके पास प्रचूर उल्जा होगी, लेकिन काम का बोज आपकी खीज की वज़य बन सकता है। कुछ समय अपने व्यक्तितो को निखारने में लगा सकते हैं, क्योंकि आकर्शक व्यक्तितो का आत्म निर्माण में एहम योगदान है। शुबंकि 6, शुबरंग पारदर्शी और गुलाबी, उपाए। उपाए, गडेश, चालिसा, वह आर्थी का पाठ करने से आर्थिक इस्तिती अच्छी रहेगी। तुलाराशी, मानसिक शांती के लिए किसी दानपुन के काम में सहभागिता करें। जेब में हरे रंग का रुमाल रखना आर्थिक इस्तिती के लिए शुब है। कोई प्रतिक्रिया आप देना नहीं चाहेंगे। अपनी भावनाओं को प्रेमी के साथ शेर करने में आपको हिचक हो सकती है। शुब अंक आठ, शुब रंग काला और नीला। उपाए, कांसे के गोल तुकडे को हरी कपडे में लपेड कर जेब में रखने से आर्थिक इस्तिती सुद्रेगी। धनुराशी, प्रभावशाली लोगों का सहोग आपके उत्साह को दोगना कर देगा। आज कुछ मुद्दों पर आपस में ठकरा हो सकता है। लेकिन बहस करते करते कुछ अने मुद्दे भी हल हो जाएंगे। इससे आपकी लव लाइफ में ताजगी आने के संभावना है। शुबंख पाँच, शुबरंग हरा और फिरोजी, उपाए, सादू संतों को प्रसंद करने वा उनका मान समान करने से प्रेम संबंद अच्छे बने रहेंगे। मकर राशी, आज का दिन शांदार वीतेगा। जरुत के वक्त आपको दोस्तों का सहयोग मिलेगा। उपाए, दुर्गा जी के मंदिर में प्रसाच चड़ाकर गरीबों में बाटने से पारिवारिक जीवन अच्छा होगा। मीन राशी, आज का दिन आपके लिए उच्छा पूर्ण रहेगा। आज कारियों में तरक्की बनी रहेगी, साथ ही कोई मांगलिक कारे भी कर सकते हैं। दोस्तों के साथ बाहर मौसम का लुट्फ उठा सकते हैं, आज नए लोगों के साथ संपर्क बनेंगे। ऑफिस में काम को लेकर बॉस आपकी तारीफ कर सकते हैं। आज कोई भी नया काम शुरू करते समय माता पिता के पैर्चुएं सफलता मिलेगी। शुब अंक एक, शुब रंग नारंगी और सुनहरा, उपाय, आर्थी के सिदी को अच्छा रखने के लिए कांसे कदार्न करें। इसे बुद्ध प्रसंद रहेगा। मित्रों, इस वीडियो में दी गई जानकरी, अगर आपको अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक कीजे, ज़्यार से ज़्यादा शेयर कीजे और कमेंट में अपना प्रॉबलम हमें बताएं, ताकि हम आपके लिए उपाय बता पाएं। आप सभी का धन्यवाद जयाश्ची!